कि दोस्तों अभी थोड़ी ही देर पहले दो आर्बोरियल सापों को अमारी टीम के द्वारा निकाला गया और हम आ गये हैं इनके प्लाक्रितिक परिवेश में इनको रिहाग करने के लिए जैसे कि मैंने आपको बता है कि दोनों ही साप आर्बोरियल है एक नॉन वेनमस है और इसका विज्ञानिक नाम है और देखिए कितनी आसानी से यह पेड़ों पे चड़ जा जाते हैं बहुत ही कमपटबल फील करते हैं यह प्रेड़ों पे इसमें जरा भी जहर नहीं होता है यह अपनी रफतार से और अपनी ताकत से अपने शिकार को पकड़ते हैं और उनको म वाइपर ग्रीन पिट वाइपर भी इसे कई जगा पर कहा जाता है हमारा प्रयास है इसे ऐसे पेड़ पर छोड़ना जो इसके सर्वाइवल के लिए थोड़ा हेल्फफुल साबित होगा और हम प्रयास करेंगे कि यह इस पत्ते पर या इस लता पर जो है वो निकल आए अम मौर्फ जो है इनका अलग होता उस दिन जो हमने मौर्फ निकाला तो इस पेकल्स बहुत जादा और क्लियरली विजिबल थे सबसे पहले दोस्तों इसकी शारीरिक शम्ताओं को आप देखें अमेजी आपकी क्या टिपड़ी होगी जो लोग कहते हैं कि साप बेकार जीव है आप इस विशेप पर कोई पहले टिपड़ी करें उसके बाद हम मौफ पर आते हैं आप देख सकते हैं कुछ भी बताने के लिए तो यहाँ पर ही नहीं यह जो बेल आप देख रहे हैं बहुत ही कमजोर बेल है लेकिन क्या बैलन्स इसने बना रखा है बिना हाथ बिना पैर के हाथ पैरो वाला इंसान को भी शरम आ जाए इसका बैलन्स देखके बहुत ही शांदार यह बैलन्स है और बेकार जी तो यह बिलकुल भी नहीं है अच्छे जी यह जो रोल प्ले करते हैं एंवार्मेंट में बहुत ही इंपॉर्टेंट रो रोल है अगर सापों को एंवा अलग मौर्फ में यह साब दिखते हैं तो एक जो माउर्फ है जो हमने रात को छोड़ा था जिसपे स्पेटल्स ज्यादा थे और यह जो मौर्फ आप देख रहे हैं इस पे स्पेटल्स तोड़े जाते हैं आपने और इन बच्चों ने भी सवान टोफी लगाई हुई है वन मितान कारिकरम में हम इस वक्त हैं और यह रेस्क्यू किये गए सापों को छोड़ रहे थे तो आप इन बच्चों से क्या बताना चाहेंगे यह तनमे आपका नाम है तनमे जी हमारे साथ है आठवी तो आपने क्या किया फिर कुछ ने किया वह पेड़ पर था हम लोग इसकुल से आ रहे थे इसकुल नहीं करें में अपना काम से घर सब्सक्राइब आज प्रकृति बचाने के लिए जो आठवी बच्चे के बच्चे ने बादब बताई है कि साप दिखने प्रकृति से छेड़ चार ना करें इसका मतलब है आप कुछ भी ना करें आप प्रकृति से छेड़ चार ना करें देखिए यह कमी चैनल्स या कमी लोग आपको यह बताएंगे जो बात इस बच्चे ने आपको बता दी कि कुछ ना करके आप प्रकृति को बचा सकते हैं में देवारे.